स्टूडेंट वीडियो नंबर चार, टोटल पाँच वीडियो होने हैं। लास्ट वीडियो के अंदर मैं आपको वॉक करके दिखाऊंगा कि एग्जैक्टली कैसे एप्लीकेशन फॉर्म बन रहा है। अभी तक सारी इन्फॉर्मेशन कवर हो गई है, एक और इन्फॉर्मेशन इस वाले वीडियो में कवर कर लेते हैं, कौन सी Photographs कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, देखो क्या क्या चीजें हैं, ठीक है। इन दोनों Photographs का जरा ध्यान रख लो, ध्यान रख लो, ध्यान रख लो, ठीक है। दो टाइप की फोटोग्राफ है, passport size photograph, passport size और पोस्टकार्ड साइज, पोस्टकार्ड साइज है ना। तो एक जनवरी के बाद की होनी चाहिए, आफ्टर, ठीक है। आइडियली उस पर अपना नाम और डेट लिख लो, ठीक है। आपकी करंट शक्ल से मिलनी चाहिए। Photographs के ऊपर देखा गया है पुराने जमाने में, अब का पता नहीं, शानदार फ्रॉड होते थे, ठीक है। शानदार फ्रॉड का मतलब जिसकी फोटो लगी है और जो एग्जाम देने गया वो दो डिफरेंट लोग थे। एग्जाम देने गया वो मारुति था, जिसने फोटो लगाई थी खुद की वो नहीं निकालने वाला था, और इसके खूब पैसे इधर उधर हुए, ठीक है। तो इसके ऊपर काफी स्ट्रांग रहता है। पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में आप अपलोड करेंगे, दस के बी टू दो सौ के बी, चार बाय छह की आपकी पोस्ट कार्ड साइज होती है, जेपीजी दस के B to two hundred K B. But what they are also saying is ये Photographs ही आप अपने साथ एग्जामिनेशन हॉल में लेके जाएंगे, अपने एडमिट कार्ड पे चिपकाएंगे, जब आपकी काउंसलिंग होगी तब यूज होगी। तो ध्यान रखिएगा कि ये दोनों Photographs जो हैं, ये दोनों फोटोग्राफ आपके एग्जाम डे पे काम आएंगी, ठीक है, आपके काउंसलिंग के टाइम पे काम आएंगी, और एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर एग्जाम हॉल में, ठीक है। तो इसलिए दोनों का, दोनों का दस दस कॉपी ईच निकलवा लीजिए, कॉपीज ईच, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। तीसरी, इमेज ऑफ सिग्नेचर, साइन किए, ब्लैक से करो ब्लू से करो, कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। आपने, उन्होंने लिखा है प्रेफरेबली, आपने नेम डेट नहीं डाला, फर्क नहीं पड़ेगा, पर पहली चीज हो गई, दूसरी चीज हो गई, ये तीसरी चीज है, ठीक है। जेपीजी चाहिए फोर के बी टू थर्टी के बी, ये भी अपलोड करना होगा आपको। चौथा, पिछले साल सिर्फ अंगूठे से काम चल रहा था, इस बार पूरा आठ उंगलियां दो थंब, इस तरह से, है ना। ये भी जब, अ, हम एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे देख लेंगे। जेपीजी टेन के बी टू टू हंड्रेड के बी। अब पिछले बार क्या था, ये जो चार चीजें हैं ना, ये अपलोड नहीं करनी थी, एक फेज टू था कि एग्जाम के बाद अपलोड कर देना, इस बार पहले ही अपलोड करा रहे हैं। दसवीं की मार्कशीट, दसवीं की मार्कशीट क्यों करा रहे हैं? बहुत सारे स्टूडेंट जो आपकी एज के हैं उनके पास आधार कार्ड या एक स्पेसिफिक चीज अपनी डेट ऑफ बर्थ के अराउंड नहीं है। दसवीं की मार्कशीट को एक रीजनेबल प्रूफ माना जाता है आपकी डेट ऑफ बर्थ का, ठीक है। तो ये अपलोड कर रहा है, इसका PDF पचास के बी टू तीन सौ के बी। छठी चीज कैटेगरी सर्टिफिकेट, या फिर यदि आप OBC या ईडब्ल्यूएस है तो आप डिक्लेरेशन भी डाल सकते हैं। मैंने पहले वाले वीडियो में ये चीज़ कवर की थी, इसका PDF चाहिए 50 के बी टू तीन सौ के बी। कैटेगरी कौन सी, जनरल कैटेगरी वाले को अपलोड नहीं करना, अपलोड करना है S C, S T, O B C, E W S। मैंने पीडब्ल्यूडी का अलग से लिख दिया है क्योंकि पीडब्ल्यूडी नंबर सेवन काफ़ी सारे डिटेल में एक्सप्लेन किया गया कि आप पीडब्ल्यू सर्टिफिकेट का मतलब क्या है। ये भी PDF 50 के बी टू तीन सौ के बी। फाइनल सिटीजनशिप सर्टिफिकेट ये इंडिया के रेजिडेंट्स के लिए नहीं है, जो इंडिया के बाहर रहते हैं उनके लिए, जो इंडियंस है पर इंडिया के बाहर रहता है। कोई इंडियन है कुवैत में रहता है, कोई इंडियन है बहरीन में रहता है, कोई इंडियन है इटली में रहता है, उनके लिए है ना। ये चीज़ें आपको अपलोड करनी है बस। काफ़ी लेंथी है, ठीक है। तो एक बार यहाँ पे चल चलता देख लेते हैं चीज़ों को। ये हमारा Information Bulletin है, इन्होंने कहा पासपोर्ट साइज Photographs वगैरह, एक दो चीज़ें जरा यहाँ पे ध्यान से देख लेते हैं, ठीक है। इन्होंने कहा है कि रीसेंट फोटोग्राफ, अगले पेज में इन्होंने रीसेंट को डिफाइन किया है आफ्टर फर्स्ट जनवरी 2022। बहुत पुरानी फोटो ना हो यार, है ना। तो ये एक चीज़ है, बाकी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे कवर कर दी, बता दी। हम नेक्स्ट पे चलते हैं। इस वाले पेज पे देखो एक और चीज़ इन्होंने बोली है, गॉगल्स पहन के वाह, कैप पहन के वाह मेरे राजा, ये सब चीजें नहीं होंगी, ठीक है। आंख मारते हुए नहीं लेना है, जीभ निकालते हुए, प्रॉपर तमीज की फोटोग्राफ। अनलेस आप एनटीए से बहुत परेशान हैं, आपको पता है आपका सिलेक्शन नहीं होगा, तो आप सत्यानाश करने पे तुले हुए हैं, तब ये सब चीजें कर लीजिए। पर यदि प्रॉपर करना है, ठीक है, आपको एग्जामिनेशन सेंटर में घुसना चाहते हो, बेमतलब के पंगे नहीं चाहते, तो फेस 80%, 80% से ज्यादा कम, मतलब 80% कम से कम दिखना चाहिए, ठीक है। आपके कान क्लियरली विजिबल होने चाहिए और वाइट बैकग्राउंड पे होना चाहिए। फोटोग्राफ ब्लैक एंड वाइट भी हो सकती है और कलर्ड भी हो सकती है, ठीक है। फोटोग्राफ ब्लैक एंड वाइट और कलर्ड भी हो सकती है। यदि आप रेगुलरली चश्मा लगाते हैं, स्पेक्टेकल्स और गॉगल्स में फर्क है। गॉगल मतलब ढिंचक वाले है ना, रणवीर सिंह वाले, और स्पेक्टेकल्स वो है जो आप रेगुलरली यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पे है, ये मैंने आपको बता दिया। अब आप नीचे की तरफ जाएंगे ना तो Information Bulletin में एक अच्छी चीज दी हुई है, बाकी सारी चीजें मैंने कवर कर दी। ये पेमेंट वगैरह का है, देखो सारी चीजें इन्होंने लिखी हुई है कि आप क्या-क्या भरोगे, ठीक है। आप इसको देखोगे, ये पेज 39, 40, 41 है Information Bulletin का, तो इसमें काफ़ी सारी तो 10वीं 11वीं 12वीं की इंफॉर्मेशन है, मतलब 58 से पॉइंट नंबर 58 से वन वन टू तक, ठीक है। तो टोटल इंफॉर्मेशन जो आपको भरनी है वो 133 है, 58 से 112 तक, यानी 52 पॉइंट्स आउट ऑफ 133 तो सिर्फ आपके 10वीं 11वीं 12वीं के मामला है। काश उसे सिलेक्शन भी दे देते, पर वैसा होगा नहीं। फिर पूछा है कि आपके फादर की, अ, इनकम, ऑक्यूपेशन, मदर की ऑक्यूपेशन, इनकम वगैरह क्या है, पास। अब ये सारे, अ, अपलोड वाली चीज़ है, इनका ध्यान रखना है ना। देखो हमने यही कवर किया था, passport size photograph, post card size photo, left right hand finger and thumb, इस तरह से होगा, है ना, एक सिंगल उसमें इस तरह से, इस तरह से आप रख के करेंगे, है ना, इस तरह से रख के स्टैम्प पे लगाया और एक सिंगल पेज पे लगा दिया, ठीक है। सिग्नेचर। अच्छा एक और चीज़ है सेल्फ डिक्लेरेशन। यदि कोई जम्मू एंड कश्मीर का स्टूडेंट है, वो चा-, आ, उसका वहाँ का डोमिसाइल नहीं है और बाहर के लिए अप्लाई करना चाहता है, अदरवाइज जे एंड के के स्टूडेंट्स को necessarily as of now UT union territory जो जम्मू एंड कश्मीर का है उसमें नेसेसरीली अभी आपको सिर्फ आप जम्मू एंड कश्मीर के कॉलेजेस में अप्लाई कर सकते हैं, पर आपका वहाँ का डोमिसाइल नहीं है, आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा कि आप बाहर काउंसलिंग करना चाहते हैं, ठीक है। तो वो एक सेल्फ डिक्लेरेशन है। कैटेगरी सर्टिफिकेट हमने कवर किया, अ, पीडब्ल्यूडी कवर किया, 10th का सर्टिफिकेट, सिटीजनशिप सर्टिफिकेट। तो स्टूडेंट्स ये सारी चीज़ें हैं, होपफुली क्लियर हो गया होगा। कुछ क्वेश्चन है वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। This can be so much better, this is unnecessary hassle, but परेशान मत होइए, आराम से कोशिश ये है हम आपको सारी चीज़ें समझा दें। उतने बड़े पोथे के अंदर चीज़ें समझना थोड़ा मुश्किल है। कुछ अभी भी सवाल है वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, will try and answer that question, ठीक है बच्चों। एक पांचवा वीडियो बचा है जिसमें हम आपको लाइव फॉर्म फिल करके मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। और, uh, hopefully that should be it. Uh, कोशिश ये करिए कि इस संडे या मंडे तक इसे ख़त्म करके आगे बढ़िए और अपनी पढ़ाई पे फोकस करिए। फॉर्म भरने से आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ये बात श्योर है, पर फॉर्म प्रॉपरली नहीं भरेंगे तो एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे, ठीक है बच्चों।